Hello friends, welcome again to my YouTube channel movie time. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको Bollywood की एक ऐसी ज़बरदस्त unreleased फ़िल्म के बारे में बताने वाली हूँ, जिसकी केवल स्टार कास्टिंग सुनकर के ही आप इसके बारे में ये सोचने पर ज़रूर मजबूर हो जाओगे कि क्या ऐसा भी हो सकता था। जी हाँ दोस्तों, Bollywood की इस ज़बरदस्त फ़िल्म में manoj kumar, AMITABH bachchan, shashi kapoor, rishi kapoor, rajesh khanna, shatrughan sinha, hema malini और zeenat aman जैसे सभी बड़े एक्टर्स और एक्ट्रेसेस मौजूद थे। तो दोस्तों, इस फ़िल्म का नाम होने वाला था नया भारत। और अब अगर बात करें इस movie से जुड़े कुछ बेहद इंटरेस्टिंग और यूनिक पॉइंट्स की, तो एक तो इसकी स्टार कास्टिंग के बारे में मैंने आपको बता ही रखा है कि जिस फ़िल्म से Bollywood के इतने सारे बिग एक्टर्स और एक्ट्रेसेस का नाम जुड़ा हो, तो वो movie तो ऑडियंस के लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली ही थी। और फिर इसके अलावा इस movie को डायरेक्ट कर रहे थे manoj kumar, और manoj kumar की हर फ़िल्म में देशभक्ति का एक अलग ही मैसेज हम सभी के लिए होता है। वह अपनी फ़िल्म को बहुत ही खूबसूरती से पारिवारिक रिश्तों के बीच में देश प्रेम को एक अलग ही अंदाज में पर्दे पर दिखाने के लिए जाने जाते हैं। तो ये बात है ईयर 1976 की, जब इस फ़िल्म को अनाउंस किया गया था, मगर बाय बैड लक अनाउंसमेंट के बाद ये आइडिया कभी शूटिंग फ्लोर तक पहुंच ही नहीं पाया। हालांकि ऑफिशियली इसकी कोई वजह सामने नहीं आई है, लेकिन इतने सारे बिग कलाकारों की एक साथ डेट्स का ना मिल पाना या फिर बिग प्रोजेक्ट होने की वजह से फाइनेंस की कोई प्रॉब्लम का होना इस movie के कैंसिल होने का रीजन हो सकते हैं। तो गाइस, आप लोगों का क्या ख्याल है कि अगर manoj kumar, amitabh bachchan, shashi kapoor, rishi kapoor, rajesh khanna, shatrughan sinha, hema malini और zeenat aman जैसे कलाकारों से सजी ये फ़िल्म अगर अपने समय पर बनकर रिलीज होती तो ये बॉक्स ऑफिस पर क्या बवाल मचाती। हो सके तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you very much.